तो स्वागत है आपका R S C I T smart class six में। ये भी होगी सिंपल, इजी एंड बेस्ट और इसमें होंगे टॉप थर्टी फाइव क्वेश्चन जो होंगे सुपर फास्ट तरीके से। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है कि निम्न में से किससे स्लाइड शो व्यू में स्लाइड आगे नहीं बढ़ेगी। इसका मतलब हमें बताना है कि किससे स्लाइड आगे नहीं बढ़ सकती। एक्सेप्ट कुंजी से, स्पेस बार कुंजी से, एंटर कुंजी से या फिर माउस से। तो इसका सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन है एक्सेप्ट कुंजी से, क्योंकि इससे स्लाइड आगे नहीं बढ़ेगी, बाकी सबसे स्लाइड आगे बढ़ जाती हैं। अगला प्रश्न है कि टाइटल बार में एक आइकन प्रदर्शित करता है जिसमें सामान्य रूप से उपयोग होने वाली कमांड जैसे सेव, अंडू और रीडू रहते हैं। तो हमें क्या बताना, सेव, अंडू और रीडू किसमें होते हैं? ये होते हैं क्विक एक्सेस टूल बार में। किसमें होते हैं? क्विक एक्सेस टूल बार में। अगला क्वेश्चन है कि किसी चार्ट के ऊपर बना बॉक्स जिसमें प्रत्येक व्यक्तिगत रिकॉर्ड का नाम अंकित होता है उसे लीजेंड कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि फॉर्मेट पेंटर का एक कॉम्बिनेशन जिसमें कलर, प्लेट, फॉन्ट सेल और इफेक्ट शामिल है उसे कहते हैं, तो उसे क्या कहेंगे? थीम कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि प्री डिफाइंड फार्मूला होते हैं जो स्वतः गणना का कार्य करते हैं, तो वो कौन से प्री डिफाइंड फार्मूला कौन से हो जाएंगे? फंक्शन। फॉन्ट डायलॉग बॉक्स प्रदर्शित करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो वो हो जाएगा कंट्रोल प्लस टी। इससे हम फॉन्ट डायलॉग बॉक्स प्रदर्शित कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड में टेक्स्ट डाटा या नंबर को किस ऑप्शन के द्वारा आरोही व अवरोही क्रम में जमाया जा सकता है? तो वो हो जाएगा शॉर्ट, क्योंकि डाटा शॉर्टिंग की मदद से हम डाटा को किसी भी क्रम में जमा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वर्तनी टूल बार पर स्थित होता है। आपको बताना है वर्तनी टूल बार किस में होता है, तो वो होता है रिव्यू में। अगला क्वेश्चन है कि बाईं तरफ के किसी अकेले कैरेक्टर को मिटाने के लिए कौन सी की प्रेस की जाती है? तो सिंपल गणित है, यहाँ पे बाई आया वहाँ पे बैक स्पेस हो जाएगा और जहाँ पे दाई आएगा वहाँ पर डिलीट होता है। तो बाई का मतलब बैक स्पेस। अगला क्वेश्चन है कि कुछ भी मुद्रण करने से पहले किसकी आदत डालें, अर्थात प्रिंट करने से पहले हमें किसकी आदत डालनी चाहिए? तो वो हो जाएगी प्रिंट करने से पहले हमें प्रिंट प्रीव्यू की आदत डाल लेनी चाहिए और हिंदी में इसे प्रिंट पूर्वावलोकन कहते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा प्राइवेसी रिस्क का उदाहरण नहीं है? तो वो हो जाएगा आइडेंटिटी। बाकी सब क्या है? रिस्क के उदाहरण हैं तीनों ही।
अगला प्रश्न है कि वेब एड्रेस में क्या हो तो वह सुरक्षित होता है। मतलब कि वेब एड्रेस में ऐसा क्या हो तो हमें पता चलेगा कि कौन सी वेबसाइट सुरक्षित है। तो इसमें क्या है कि शुरुआत में H T T P S होना चाहिए और ब्राउज़र पैडलॉक होना चाहिए, जिससे हमें पता चलता है कि ये वेबसाइट सुरक्षित है। अगला प्रश्न है कि मोबाइल में स्क्रीन लॉक विकल्प हैं। आप सभी को ही पता होगा कि मोबाइल में स्वाइप, पैटर्न, पिन, पासवर्ड सभी प्रकार के लॉक होते हैं। अगला प्रश्न है कि ऑनलाइन गैस बुकिंग का भुगतान किया जा सकता है। तो हम नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं और डेबिट कार्ड, तीनों ही तरीके से हम गैस बुकिंग का भुगतान कर सकते हैं। आधार में लॉगिन करते समय किसकी ज़रूरत होती है? तो आधार में जब भी हम लॉगिन करते हैं तो हमें ओ टी पी की ज़रूरत होती है। किसकी ज़रूरत होती है आधार में? ओ टी पी की, जिसे हम वन टाइम पासवर्ड भी कहते हैं। अगला प्रश्न है कि जी पी एस मॉनिटरिंग और बायोमेट्रिक उपस्थिति प्रणाली है, तो वो हो जाएगी आर ए ए एस। अगला प्रश्न है कि गूगल ड्राइव में क्लाउड स्टोरेज के साथ जुड़ा होता है, तो क्या जुड़ा होता है? Office tool. Facebook के जनक कौन है? आप सभी को पता है, मार्क जुकरबर्ग। मोबाइल भुगतान सेवाओं से संबंधित हैं। मोबाइल मनी, मोबाइल वॉलेट और डिजिटल सभी क्या है? मोबाइल भुगतान सेवाएं हैं। ईमेल अटैचमेंट क्या है? तो ईमेल अटैचमेंट क्या है आपको पता है कि ऐसा कोई दूसरे प्रोग्राम का अलग डॉक्यूमेंट जो ईमेल के साथ भेजा जाता है, अर्थात ईमेल के साथ जो भी चीज़ अटैच करके भेजी जाती है उसे अटैचमेंट कहा जाता है। अगला है कि डब्ल्यू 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 से शुरू होने वाले पता किससे संबंधित होता है? तो ये होता है वेबसाइट से। क्या होता है? जिसमें भी डब्ल्यू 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 आता है वो पता क्या होता है? वेबसाइट का पता होता है, वर्ल्ड वाइड वेब का। और डब्ल्यू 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 से शुरू होने वाले पते को क्या कहा जाता है? U R L, uniform resource locator. अगला प्रश्न है, अगर आपके पास ऑनलाइन बैंक खाता है तो आप कर सकते हैं। अगर हमारे पास ऑनलाइन बैंक खाता होगा तो हम अपने बिल का भुगतान भी कर सकते हैं, मूवी टिकट ऑनलाइन बुक कर सकते हैं और ऑनलाइन प्रीमियम का भुगतान कर सकते हैं। तो हमारे पास ऑनलाइन बैंक खाता होगा तो ये सभी कार्य हम कर सकते हैं। नेटवर्क टोपोलॉजी हो सकती है, तो नेटवर्क टोपोलॉजी में बस भी हो सकती है, रिंग भी हो सकती है और स्टार भी हो सकती है। ये तीनों ही नेटवर्क टोपोलॉजी हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा प्रोटोकॉल नहीं है? तो इसमें जो है T C P, transmission control protocol, तो ये एक प्रोटोकॉल है तो सही आंसर नहीं हो सकता। I P का मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है, तो ये भी सही आंसर नहीं हो सकता। और ए और बी दोनों गलत है तो सी भी नहीं हो सकता। और तीसरा I R C, तो ये प्रोटोकॉल नहीं है। क्वेश्चन में क्या पूछा गया, कौन सा प्रोटोकॉल नहीं है? तो I R C, internet relay chat, ये एक प्रोटोकॉल नहीं होता है, ये लोकप्रिय चैटिंग सेवा है। अगला क्वेश्चन आ गया यू आर एल का पूरा नाम है। तो अभी मैंने वीडियो में बताया था यू आर एल का मतलब हो जाएगा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, जो कि है ऑप्शन नंबर ए है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर।
अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी सोशल मीडिया साइट नहीं है? तो फेसबुक क्या है? सोशल मीडिया साइट है, तो इसलिए सही आंसर नहीं है। INSTAGRAM भी सोशल मीडिया साइट है, तो ये भी सही आंसर नहीं हो सकता। और आपका ए और बी दोनों ही सोशल मीडिया साइट है, लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछा गया? नहीं है। तो कौन सी सोशल मीडिया साइट नहीं है? वो है आपकी विकिपीडिया। डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं? तो सिंपल गणित, ये आपको याद रखना है कि डिजिटल कंप्यूटर गणना के सिद्धांत पर क्या कार्य करते हैं, किससे? गणना के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। फाइल कंप्रेशन क्या है? तो कम जगह में फाइल को सेव करना। कंप्रेशन का मतलब क्या है? कंप्रेस करने के उसकी साइज़ को कम कर देना। तो फाइल कंप्रेशन का मतलब है कि कम जगह में फाइल को हम सेव कर सकते हैं। एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जो डाटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करता है, तो ये प्रोसेसर करेगा। क्या करेगा? प्रोसेसर का काम ही प्रोसेस करना होता है। किसका काम होता है? प्रोसेसर का काम ही प्रोसेस करना होता है। अगला प्रश्न है कि वो कौन से प्रोग्राम है जो आपके कंप्यूटर को हानिकारक प्रोग्राम से और वायरस से बचाते हैं? तो सिंपल गणित है, हानिकारक प्रोग्राम या वायरस। वायरस से हमें कौन बचाएगा? एंटीवायरस, उसका उल्टा। वायरस से कौन बचाता है? एंटीवायरस हमें बचाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम जब एक साथ दो या दो से अधिक, यहाँ पे ऐसा लिख सकते हैं, सिंपल समझते हैं, यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजिंग में दिया गया है कि ऑपरेटिंग सिस्टम जब एक साथ से अधिक प्रोग्राम पर कार्य करता है तो क्या कहलाता है। अर्थात ऑपरेटिंग सिस्टम होता है आपका ओ एस, वो एक से अधिक प्रोग्राम पर, मान लो तीन या चार प्रोग्राम पर कार्य करता है, तो उस प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम को क्या कहा जाता है? तो उस प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम को मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम कहा जाता है। किसी फाइल को तुरंत खोलने के लिए आप डेस्कटॉप पर क्या करते हैं? शॉर्टकट आइकन बनाते हैं। किसी फाइल को हमें जल्दी खोलना है तो शॉर्टकट आइकन बनाएंगे ताकि काम जल्दी हो जाए, जैसे हमारे सुपर फास्ट क्वेश्चन है। अगला है कि कर्सर के बाईं ओर के अक्षर किस कुंजी से मिटाए जाते हैं। मैंने पहले बताया था बाई का मतलब बैक स्पेस और दाई का मतलब डिलीट, तो बाई का बैक स्पेस सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस प्रकार की रोम बिजली के सिग्नल से मिटाई जा सकती है? तो हम EEPROM, E double double E P R O M, इस नाम वाली रैम को हम बिजली के सिग्नल से मिटा सकते हैं। और E E P R O M लिखा है, इसमें क्या लिखा है? Double E P R O M लिखा है, electric erasable programmable read only memory. तो इसमें इलेक्ट्रिकल और इरेजेबल, इरेज का मतलब मिटाने वाला। अगला क्वेश्चन है कि database program, word processor, web browser जैसे सॉफ्टवेयर की श्रेणी में आते हैं। तो ये सभी क्या है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। क्या है ये सभी? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आते हैं। तो कितनी खुशी की बात है कि हमने टॉप थर्टी फाइव क्वेश्चन पढ़ चुके हैं, वो भी कितने? आठ मिनट से भी कम समय में, और अब नाइन मिनट होने वाला है। तो वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दे, इस वीडियो को शेयर करना ना भूले। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में। जय हिंद, बाय।